subscribe करिए Mantu Online चैनल को mobile internet online technology video सबसे पहले पाने के लिए और दबाइए बेल आइकन को। आईडी कार्ड रीप्रिंट कराने के लिए सबसे पहले आपको आना है अपने प्ले स्टोर में। चलिए हम प्ले स्टोर में चलते हैं। ये देखिए मैं प्ले स्टोर में आ गया और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है वोटर हेल्पलाइन। देखिए ये वोटर हेल्पलाइन आ गया है और यहाँ पर मैंने इसको पहले से इंस्टॉल कर रखा है, इसलिए यहाँ ओपन आ रहा है। आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद आप इसको सिंपली ओपन करेंगे। देखिए ये कुछ इस तरह के से दिखता है। चलिए ये देखिए ये खुल गया है और यहाँ पर आपको एक्सप्लोर वाले पे क्लिक करना है। देखिए मैंने इस पे किया और यहाँ पर देखिए issue of reprint election photo identity card, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ से हमें अब कंटिन्यू कर देना है। देखिए ये कंटिन्यू हो गया। अब यहाँ पर हमें सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। चलिए हम अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर देखिए यहाँ पर आप तहसील सेलेक्ट कर लेंगे अपना निर्वाचन क्षेत्र। चलिए हम ये सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से हमें सिंपली नेक्स्ट कर देना है। अब देखिए यहाँ पर आपको अपना नेम टैप कर लेना है। चलिए हम अपना नेम टैप कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमने इंग्लिश में टैप किया और यहाँ पर ऑटोमेटिक हिंदी में आ गया। देखिए यहाँ पर हमें आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। चलिए हम अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए हमने अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर अब हमें अपना ईमेल आईडी डाल देना है। देखिए ईमेल आईडी डाल दिया हमने। यहाँ पर हमें अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। चलिए हम मोबाइल नंबर डाल देते हैं और यहाँ पर हमें अपना voter आईडी कार्ड नंबर डाल देना है। ये वोट ये कार्ड नंबर मैं बता देता हूँ आपको कहाँ मिलेगा। ये voter आईडी कार्ड के ऊपर लिखा रहता है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ये कुछ इस तरह से नंबर होता है voter आईडी कार्ड का नंबर। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। ये मेरा voter आईडी कार्ड आया हुआ था, ये खो गया, इसलिए मैं दोबारा रीप्रिंट करा रहा हूँ इसको। देखिए ये voter आईडी कार्ड नंबर है, इसी को हमें वहाँ पर डालना है। तो चलिए हम वहाँ पर डाल लेते हैं इसको। देखिए चलिए हम एक बार और देख लेते हैं। देखिए ये हमने अपना voter ID card number डाल लिया और यहाँ पर I have declaration I am Indian citizen पे क्लिक करना है। चलिए हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से मेल फीमेल सेलेक्ट करना है, हमने मेल कर लिया। अब यहाँ पर सिंपली हमें नेक्स्ट कर देना है। अभी देखिए ये दूसरा स्टेप खुल के आ गया। यहाँ पर हमें यहाँ देखिए पूरा एड्रेस डालना है जो हमारे वोटर आईडी कार्ड पे डला हुआ है, सेम वैसे ही एड्रेस डालना है आपको, नहीं तो आपका दिक्कत हो जाएगा, नहीं आएगा वोटर आईडी कार्ड आपका रीप्रिंट होके। तो चलिए हम एड्रेस सही सही डाल लेते हैं जो हमारे वोटर आईडी कार्ड पे लिखा हुआ है। यहाँ पर हमने पूरा अपना एड्रेस फिल कर लिया है। देखिए यहाँ पर हमने अपना पूरा एड्रेस, यहाँ पर पिन कोड नंबर, यहाँ पर हमने अपना डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पर हम अपना पंचायत और यहाँ पर विलेज, यहाँ पर वार्ड नंबर, ये सारा कुछ हमने यहाँ पर डाल रखा है। और यहाँ पर अब हमें सिंपली नेक्स्ट कर देना है। चलिए हम यहाँ से नेक्स्ट कर दिए। और यहाँ पर फैमिली डिटेल पूछ रहा है, तो चलिए हम यहाँ पर अपने पापा का नाम डाल देते हैं। तो चलिए हम डाल देते हैं पापा का नाम। यहाँ पर फर्स्ट नेम डालना है और यहाँ पर लास्ट नेम डालना है। देखिए यहाँ पर हमने अपनी फैमिली डिटेल डाल ली। अब यहाँ पर सिंपली हमें नेक्स्ट कर देना है। देखिए यहाँ से हम अपने नेक्स्ट कर देते हैं। ये देखिए हमने नेक्स्ट कर दिया यहाँ से। अब यहाँ पर पूछ रहा है ये कि reason for apply for a duplicate card. तो यहाँ पर हमें ये रीज़न डालना है कि आ, हमारा कार्ड फट गया या खो गया, तो जो भी आप यहाँ पर रीज़न डाल सकते हैं। तो मेरा कार्ड खो गया तो मैं यहाँ पर लॉस्ट डाल देता हूँ, लॉस्ट माय कार्ड. देखिए मैंने यहाँ पर डाल दिया लॉस्ट माय कार्ड, रीज़न मैंने ये डाल दिया। और यहाँ पर देखिए थ्री ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आ रहा है I will collect EPIC from V R C या सी एस सी। यहाँ पर सी एस सी सेंटर जो आपके नज़दीक होगा, अगर आप वहाँ से कार्ड को लेना चाहते हैं तो वहाँ से आप ले सकते हैं। वहाँ पर आपको पचास रुपये चार्ज लगेगा सी एस सी सेंटर पर जाके। जो आपके नज़दीक सी एस सी सेंटर वाले हैं उनके पास जाके आप कार्ड वहाँ से भी ले सकते हैं, यहाँ से जो एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा उसको देकर। और यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है कि I wish to receive my EPIC by post. अगर आप यहाँ से बाय पोस्ट से मंगाना चाहते हैं तो वो उससे भी मंगा सकते हैं आप, लेकिन ये बाय पोस्ट में दो तीन महीने का टाइम लग जाता है, इसमें थोड़ा टाइम लगता है। और ये तीसरा ऑप्शन है I will I will collect EPIC from B L O. तो ये देखिए हर गांव और हर क्षेत्र का एक बी एल ओ होता है ग्राम पंचायत का, तो आप उससे कलेक्ट करना चाहते हैं तो उससे आप कर सकते हैं। तो मैं उसी से करने वाला हूं। तो चलिए मैं थर्ड ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूं। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करके हम नेक्स्ट करते हैं सिंपली। देखिए यहाँ पर हम सिंपली नेक्स्ट कर दिया और यहाँ पर हमें पूछ रहा है I have I hereby return my multiplex all card. तो यहाँ पर हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं और यहाँ पर हम जहाँ से हम ये ऑर्डर कर रहे हैं यहाँ पर इसको नाम लिख देना है हमें। यहाँ पर हम जहाँ से ये ऑर्डर कर रहे हैं प्लेस का नाम, तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं वीना। और यहाँ पर डेट अपने आप आ रखी है और यहाँ पर हमें सिंपली डन कर देना है। यहाँ पर चलिए ये चेक मार्क पर हमने क्लिक कर दिया, यहाँ पर हमें डन कर देना। देखिए ये हमारा एप्लीकेशन अभी हो गया है। हम यहाँ पर सारा कुछ चेक कर सकते हैं कि आ, कुछ इसमें गलती तो नहीं है। देखिए हमने सारा कुछ यहाँ पर डाल रखा है, अपना email ID, mobile number, EPIC number, यहाँ पर हर चीज़ हमें एक सिम सब कुछ करके यहाँ पर चेक कर लेना है कि हमें यहाँ से कुछ गलती तो नहीं हुई है। और यहाँ पर हमें सिंपली कंफर्म पर क्लिक करना है। तो चलिए हम कंफर्म में क्लिक कर दिए। देखिए ये हमारा एप्लीकेशन नंबर आ गया है। इसको हम स्क्रीनशॉट लेके रख लेंगे। चलिए मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ इसका। और देखिए ये हमारा एप्लीकेशन सक्सेसफुली हो चुका है। अब यहाँ पर हमें सिंपली ये करना है कि यहाँ पर चलिए हम यहाँ पर इसको क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर इसको डाउनलोड करके रख लेंगे। और यहाँ पर आपका जो बी एल ओ होगा, जो आपके पंचायत का एक बी एल ओ होता है जो voter ID card बनाता है, तो वो आपको ला के देगा। तो आप यहाँ पर उसका नंबर ले सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, उसकी डिटेल बी एल ओ की डिटेल आ रही है, थोड़ा वेट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे बी एल ओ का एक दो तीन चार, यहाँ पर देखिए चार बी एल ओ आ रखा है। हम यहाँ पर जो भी आप जिस जो भी जानकार हो आप उसको दे सकते हैं। यहाँ पर देखिए chief election officer, district election officer और इलेक्ट्रोल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर और बी एल ओ। देखिए ये हमारा विजय कुमार बी एल ओ है। यहाँ पर हम इसका नंबर है, इसको हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। इस पर हम कॉल करके बाद में इनसे पूछ लेंगे। तो ये देखिए आप ऐसे आपके क्षेत्र का बीएलओ का नंबर आ जाएगा। अब हमें कुछ नहीं करना है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बाद में उसको कॉल करने के लिए, और यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब ये देखिए इस, इस एप्लीकेशन नंबर को हमें डाउनलोड कर लेना है सिंपली अपने फाइल में। चलिए ये हमने डाउनलोड कर लिया। अब देखिए इसका स्टेटस चेक करने के लिए हमें सबसे पहले हमें यहाँ पर आना है एक्सप्लोर वाले पे दोबारा से, और यहाँ पर जो हमने कनेक्शन किया है यहाँ पर देखिए स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। इसमें करने के बाद यहाँ पर हमें देखिए यहाँ पर हमें वही अभी जो हमने एप्लीकेशन डाला था यहाँ पर वो आ रखा है। अब यहाँ पर हमें इसका स्टेटस देखना है, ट्रैक स्टेटस पे। तो देखिए यहाँ पर अभी हमने सबमिट कर दिया है, देखिए दो तारीख का डेट है। अब यहाँ पर ये B L O appointed appointed करेगा, जो जिस बी एल ओ को के पास हमने भेजा है वो आएगा, फिर फील्ड वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद एक्सेप्ट होके आपके पास आपका कार्ड पहुँच जाएगा। तो बस आज की video में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट video में।